हाई हेलो एवरिवन और वेलकम तो दिस वीडियो सो जावा फंशन सीरीज में एह हमारा फिफ्थ वीडियो है इससे पहले में अब्जेक्ट ओरिएंटेट प्रोग्रामिंग क्या होता है मेथड क्या है बेसिक उसका कितने तरीके के मेथड बना सकते हैं में बता चुका हूं अगर तुमने नहीं देखा है तो प्रीजै जा के सीरीज देख भरो ऑब्जेक्टन क्लासे इन जावा रइक तो प्रीजए जाकर सीरीज देख लो ये कि तई चार UWEv विडियो सीरीज और अगर तुम सिरफ इस वीडियों में कंटिनिव करना चाहो तो कर सकते हो राइट सो इस वीडियो में हम लोग variables के बारे में बात करने वाले हैं राइट सो variables क्या होते हैं सबको पता है जो data अपने अंदर hold करते हैं राइट अब variable Java में तीन तरीके के हैं Java में just give me a second मैं color change कर लो so Java में variables variables Java में तीन तरीके के हैं कौन-कौन से सबसे पहला है local variable दूसरा है हमारा instance variable and third है हमारा aesthetic variable जिसको हम class variable भी बोलते हैं ओके तो अब हम एक-एक करके सबके बारे में बात करने वाले हैं तो पहले हम लोग theoretically थो यहां पर slide में देखेंगे और उसको पर प्रोग्राम में भी इसको हम लोग करके देखेंगे तो सबसे पहले बात करते है local variable की so local variable क्या होता है a local variable is a variable declared inside a method body block or constructor so कोई भी variable जो किसी method के block क्या होता है curly braces open curly braces close अगर इसको block बोलते हैं ठीक है और यह block का area है अगर इस area में कुछ लिखा हुआ है मतलब इस block के अंदर है तो जैसे यहां देखो यह हमारा method है और यहां से यहां तक method का block है method का नाम है square ठीक है अगर हम a variable की बात करें तो यह भी square method के अंदर ही है तो यह भी local जो parameter में variable होता है उसको भी हम local variable बोलते हैं इसके अलावा अगर कोई variable सिर्फ block में है यानि Java में एक block का भी concept है यानि तुम simple block बना सकते हो कोई method या if या for का block नहीं simple curly braces open close अब यह तुम्हारे course में नहीं है भट block के अंदर तुम कोई variable लेते हो जैसे inta तो यह भी local variable है इस block के बाहर use नहीं हो सकता है उसी तरह कोई variable तुम constructor के अंदर declare करते हो तो क्या कहलाएगा local variable तो अभी तुम simple ए समझ लो कि कोई भी variable अगर method के अंदर declare किया गया है तो क्या कहलाएगा local variable जैसे यहाँ पर इस method में दो variable है a और t यह दोनों local variable है ठीक है तो चलों इसको हम लोग करके देखते हैं इसको हम लोग program में करके देखेंगे तो ज्यादा better तरीके से clear होगा तो visual studio code अपना हम open कर लेते हैं अब यहाँ पे हमारा calc class है इसके अंदर एक method हम बनाते हैं so void and मैं इसके पहले public भी दे लेता हूं so public void my is right अब इसके अंदर हम एक variable दे लेते हैं int is equals 25 और फिर हम print कर देते हैं system.out.println और यहाँ पे हम message देते हैं my is is plus is right तो यहाँ पे जो variable देख रहा हूं is नाम का इसको हम declare इस method के अंदर किया है है इस method को इस variable को हम यहाँ पे my is method के block के अंदर इसको declare किया है सिर्फ इस method के अंदर use हो सकता है my age method के block में इसके बाहर use नहीं हो सकता आगर इस class में कोई दूसरा method है तो वह इस variable को use नहीं कर सकता राइट तो देखो मैं so करता हूँ तो अगर अभी इस program को हम run करें so कैसे call करेंगे method को वो अल्यदी पिछले वीडियो में बता चुका हूँ obj.myage so अगर इस program को हम run करते हैं अभी run करके देखते हैं so java c abc.java and then java abc so देखवा गया my age is 25 अब चलो इसी class में एक और method हम बनाते हैं यह method है हमारा public your is void भी होगा ना मैं भोल गया sorry public void your is और यहां पर मैं देता हूँ system.out.println your is is plus age अब देखो यहां पर मैं age variable को access करने की कोशिश कर रहा हूँ but age variable तो my age के अंदर है न यह सिर्फ इसी के अंदर यूज हो सकता इसके बाहर नहीं तो यहां देखो यहां पर red clear का show कर दिया age के नीचे देखो ठीक है अगर मैं इसको run करूंगा तो error देदेगा देखना क्या error देगा देखो क्या बोला error error क्या है cannot find symbol बोल रहा है कि भाई साहब इस line में यह जो आपका age है यह variable कहां पर है तो मिली नहीं रहा है ठीक है आगया समझ में तो जो variable जिस किसी method के अंदर कोई variable declare किये हैं तो उस variable को हम local variable बोलेंगे और उसको हम उसी method के अंदर ही उज़र कर सकते हैं clear हो गया आई हो समझ में आगया इतना आप चलते हैं अपने next variable की तरफ so local variable के बाद है हमारा instance variable अब instance variable क्या होता है कोई भी variable कोई भी non-static variable aesthetic variable क्या होता है कि अगर जैसे एक variable है int a अगर तुमने इसके साथ aesthetic लिख दिया int के पहले तो यह static variable हो गया तो यहाँ पर बात कर रहा है non-static variable मतलब aesthetic नहीं होना चाहिए so कोई भी non-static variable instance variables are non-static variables and are declared in a class outside any method, constructor और block कोई भी variable जो method के बाहर बट class के अंदर declare किया गया है उसको हम instance variable बोलेंगे तो यहाँ देखो यह जो हमारा class है इसके directly अंदर हमने एक variable declare किया है age नाम का और दूसरा variable weight नाम का देखो यह दोनो instance variable है यानि अब इन दोनों को हम इस पूरे class में कहीं भी use कर सकते हैं यानि इन दोनों variable को इस class में जाको दो method है एक method है what's my age और एक method है what's my weight यह दोनों method ही इन दोनों variable को use कर सकते है age को और weight को क्योंकि यह दोनो age और weight क्या है instance variable है इनका scope क्या है पूरा class है पूरे class के अंदर यह use हो सकता है मतलब तुम इसको ऐसे समझो कि एक building है ठीक है एक बड़ी से building है उसके अंदर बहुत सारे flat है तो एक flat A है एक flat B है और एक flat C है then flat D है अब इस तुम building को अभी के लिए class मान लो ठीक है बी का जो refrigerator है उसका use कोई और कर सकता है नहीं कर सकता ठीक है तो एक तरीके से सब क्या हो गए जो A का refrigerator है उसका local उसका private चीज़ है ठीक है उसी तरह जो B का refrigerator है और उसके private use के लिए है तो A सब हमारे local variable के example हो गए अब मान लो इस building ने parking के लिए space provide किया हुआ है कि यहां पर सब लोग building वाले सब लोग आड़ी पार्क करेंगे ठीक है तो एक किसी का private नहीं है अब इस building में यानि class में जितने methods हैं यानि जितने flat हैं वो सब इस parking का use कर सकते हैं तो उस parking की तरह हमारा यह दोनो ए जर्वेट variable है इसका use इस पूरे class में जितने method हैं सब कर सकते हैं आया समझ में so I hope instance variable clear हो गया अब instance variable में और भी कुछ है जो मैं आगे जो object को और अच्छे समझाऊंगा तब बताऊंगा ठीक है तो अभी के लिए बस इतने रहें देता है fine so चलो इसको प्रोग्राम में करके देख लेता है अब जैसे यहां पर मैं एक variable लेता हूँ name school name लेता हूँ या name सिर्फ ले लो so string type का variable लेता हूँ string name और इसमें मैं store कर लेता हूँ anish ऐसे ही मैंने store कर लिया ठीक है तो अब इस anish को हम हर जगह access कर सकते हैं हम चाहें तो my age में भी access कर सकते हैं जैसे मैं हा message देता हूँ hello double quotation close फिर हमें name की value print करनी है तो name plus और फिर my age is double quotation में होगा hello anish your age is this आया समयच में इस सबको पता है नहीं मैंने क्या किया है तो basically hello double quotation में लिखा है तो string हो गया तो क्या print कर देगा hello फिर hello के बाद हम string variable की value print कर रहे हैं तो इसलिए मैंने इसके बाद जब plus लगा दिया है तो अब name का जो भी value है anish print करेगा फिर इस variable के बाद फिर हम double quotation में string लिख रहे हैं तो फिर बीच में plus लगाएंगे तो as it is print कर देगा hello anish your age is और फिर हम integer print कर रहे हैं तो बीच में फिर plus लगाएंगे तो age की value क्या है 25 तो your age is 25 यह output आएगा आई होपे सबको पता होगा बहुत basic चीज है तो हम चाहें तो जो हमरा name variable है उसको हम your age method जो है इसमें भी access कर सकते हैं तो चलो मैं यह प्रिंट कर देता हूं hello और फिर anish का नाम प्रिंट करना है जो variable है तो plus और फिर name फिर double quotation प्रिंट करना है तो फिर plus फिर double quotation में your weight is not given ठीक है तो save कर लेते हैं अब run करते हैं चलो बस मैं यहां पर अभी my age method को call कर रहा हूं ठीक है save करते हैं run करते है जावा c abc.java java abc so hello anish your age is 25 राइट अब अगर मैं your age को call करूं तो तो मैं इसको comment में कर दे रहा हूं और मैं यहां पर लिखता हूं obc dot your age okay sorry मुझे है method का नाम change कर देना चाहिए था मैंने your age रखा है your weight मैं इसको कर देता हूं अच्छा age ही था okay sorry your change कर देते हैं इसको right इसको weight कर देते हैं इस method का नाम मैं कर दे रहा हूं my weight so my weight okay so अब यहां पर हो जाएगा my weight save कर के run करते हैं so java c abc dot java then java abc देखो hello honest your weight is not given तो name variable को हमने दोनों method में access कर लिया तो समझ में आ गया instance variable को हम हर method में access कर सकते हैं then third type का variable है हमारे static variable अब static variable क्या होता है समझो जो हमारा variable है जो कि class के अंदर है बट method के बाहर अगर उस variable के साथ हम static keyword का use करें तो static keyword वो static variable हो जाएगा ठीक है जैसे यहां देखो इस class में method के बाहर तीन variable है एक है age instance variable है दूसरा है weight यह भी instance variable है बट जो school variable है जो कि string type का है static variable है क्यों क्योंकि यहां पर data type के पहले मैंने static keyword का use किया है अब एक चीज़ और या दखना local variable static नहीं हो सकता जैसे मालो इस method के अंदर एक variable होता int k और अगर तुम इसके पहले static लिख दोगे तो error आ जाएगा local variable static नहीं हो सकता ठीक है शिर्फ जो class के अंदर variable है और method के बाहर वही static हो सकता है ठीक है समझ में आ गया तो वही definition दिया है static variable in Java is variable which belongs to the class and initialized only once at the start of execution अब दो को static variable में तुम्हें बहुत कुछ अभी समझ में नहीं आएगा यह आने वाले videos में समझ में आएगा जब मैं तुम्हें अच्छे से object का concept explain कर दूँगा ठीक है तो अभी बहुत इसको theoretically समझ दो थोड़ा सा ठीक है बाकी में आगे explain करूँगा सो basically जब भी हम कोई class बनाते हैं न जब हम कोई class बनाते हैं तो class क्या होता है एक description होता है कि तुम्हें किस type का object चाहिए ठीक है और फिर तुम्हें तुम्हें क्या करते हो तुम्हें जितना object चाहिए होता है इस class की help से उतना object बना लेते हो राइट अगर मैं एक perfect example दूँ तो suppose एक पल्सर की company मालोग बजाज की company में गए और जो बजाज की company थी ओव बोलती है कि भाई आईये और आप बताइए आपको कैसी bike चाहिए आप बाइक का maximum speed क्या होना चाहिए बाइक में number of gear कितना होना चाहिए बाइक का color क्या होना चाहिए even बाइक का नाम क्या होना चाहिए अब यह भी बताइए हम आपके हिसाब से पूरा bike design करेंगे तो suppose तुम्हारी एक company है और तुम्हारे company में just give me a minute give me a second okay so तुम्हारे company में दो से employee work करते हैं ठीक है तुम उन सबको bike gift करना चाहते हो तो तुम बजाज की company में गए और तुमने उनको एक paper दिया कि okay see this बुझे एक मिटे साफ कर लें तो पूरा हटा लें तो so तुम बजाज की company में गए और उनको तुमने एक paper paper वहाँ पे बैटके तुमने उठाया और बोला okay मेरे bike का नाम होगा Pulsar 800 okay मेरे bike का color होगा सारे bike का color होगा red bike में number of gear जो होंगे 8 gear होंगे maximum speed जो होगा 500 होगा ठीक है तो तुमने description बजाज की company को लिखके दे दिया अब बजाज की company क्या करेगी इस description के हिसाब से तुम्हाएं दो सा bike चाहिए ना दो सा bike बना देगी तो bike number 1, bike number 2, bike number 3, bike number 4, dot dot dot, ऐसे bike number 200 तो यह जो तुमने description लिखके दिया ना यह basically class हो गया और इस description के हिसाब से जो actual object बना, actual bike बनी वही object है तो same यही concept जावा में भी एक class और object का, class का मतलब हम simply description लिखके देते हैं कि हमें computer के RAM पे, computer की memory पे एक object चाहिए जिसके अंदर एक variable हो age और उसकी value हो 14 उसके अंदर एक variable हो weight और उसकी value हो 75.8 उसके अंदर एक method हो what's my age नाम का, उसके अंदर एक और method हो what's my weight नाम का, ठीक है अब जब program को run करोगे तो computer क्या करेगा, इस class का जितना तुम्हे object चाहिए उतना object RAM पे बना देगा memory पे तो यह पूरा मैं concept आगे explain करूँगा, ठीक, अभी मैंने बहुत brief में इसलिए बताया कि थोड़ा से static बता दूँ तो static variables जो होते हैं वो class के part होते हैं, वो object के part नहीं होते मतलब अगर कोई variable static है तो इस class का तुम कितना भी object बना लो, वो variable उस object का part नहीं होगा मतलब कुछ ऐसा समझो कि suppose जो तुमने bike के लिए description लिख के दिया, तुमने यह बोला कि okay, bike का नाम होना चाहिए, pulsar 800, bike का maximum speed होना चाहिए 6 km per hour, bike में number of gear 8 होना चाहिए but तुमने यह बोला कि self start bike में होगा की नहीं, self start होगा की kick होगा, यह आप final decide नहीं करोगे, ठीक है यह आप जिसको bike दे रहे हो, जो object है उस पे छोड़ दोगे, आया समझ में, मतलब या फिर नहीं, यह थोड़ा सा अच्छा example नहीं हो, मैं दूसरा example लेता हूँ just give me a minute, मैं real world example नहीं, थोड़ा program का example लेता हूँ, ठीक है so just give me a second, so suppose तुमने एक class बनाया, ठीक है, एक class ABC और इस class के अंदर तुम्हें student का record store करना है, क्या-क्या, name, role number और marks, तो तुमने एक variable लिया, string name, एक और variable लिया, तुमने string school name, और एक और variable लिया, तुमने string marks, तुमने एक class बना दिया, अब मान लो, तुम्हारा जो, जिस school में student का record store करना है, उस school में 10,000 student है, तो फिर क्या होगा, इस class का 10,000 object बनेगा, और हर object में student का record store होगा, बट एक बात बताओ, जब इस class का 10,000 object बनेगा, तो हर object में name variable भी होगा, इस school name variable भी होगा, marks भी होगा, बट इस school name variable क्यों हर object में होना चाहिए, क्योंकि यह तो सबके लिए same है न, तो हम क्या करेंगे, जो इस school name variable उसको static कर देंगे, अब इस static करने से क्या होगा न, इस class के तुम्हें जितना object बनाना है बना लो, इस school name variable उस object का part होगा, इने सारे object का, यह अलग से कहीं RAM पे इसको space allocate हो जाएगा, यह हर object के अंदर इसका copy generate नहीं होगा, इस से क्या होगा, हमारा space बचेगा, program की speed बढ़ेगी, तो समझ में आ गया, तो हमारा static variable होता है, वो class का part होता है, वो object का part नहीं होता, ठीक है, दूसरी चीज, जब हम program को execute क करते हैं, तो सबसे पहले जो हमारा static variable होता है, वो execute होता है, सबसे पहले, याद रखना, अब देखो second point वही दिया है, it is a variable which belongs to the class and not to the object, ठीक है, फिर third point, aesthetic variables are initialized only once at the start of execution, मैंने अभी जो बताया, example भी देख लो यहाँ पे, यह जो हमारा school variable है, किस type का है, aesthetic type का, मैंने यहाँ इंडिटर टाइप के पहले, static लिख दिया है, तो यह static हो गया, इसका, अब देखो, इसको मैं run करके दिखाता हूँ, ठीक है, सो, अगर हम चलते हैं अपने visual studio code में, सो यहाँ पे मैं एक variable ले लेता हूँ, static, string, school name, assign with, sjd, ओके, और एक variable में ले लेता हूँ, string, name, assign with, मैं यहाँ पे लेता हूँ, कुछ भी नहीं, इसको मैं ऐसे खाली छोड़ देता हूँ, तो यह तो user enter करेगा, क्या school name चाहिए, फिर मैं एक और variable ले लेता हूँ, string, marks, स्वारी, string यह double type का होगा, ठीक है, double, marks, अब यहाँ पे मैं कुछ method बनायता हूँ, जैसे, void, public void कर देता हूँ, so public void print record, ठीक है, print record method क्या करेगा, तुम्हारा name, string name और double marks, store करेगा, मतलब accept करेगा, parameter नहीं जानता हूँ, जाके पिर से वीडियो देख लो, और फिर data को print कर देगा, so system.out.println, और यहाँ पे message print कर देता हूँ, student name is, student name किसमे name में न, जो parameter आएगा data, name में store हो जाएगा, so student name is name, फिर, student marks, student school name, school name is, school name, right, and fair, sorry, system.out.println, student, system.out.println, student marks is marks, right, अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे अगर object बनाते हैं, जैसे मैंने एक object बनाया, ठेक है, अब अगर हम call करते हैं, अभी हमने इस class का, मैंने तुम लोगों को बताया था न, पिछले वीडियो में, इस class का एक copy create कर देता है, और उसको कहाँ इस टोर कर देता है, तो देखो एक्चुली इस line में हो क्या रहा है, इस line में होता यह है न, कि program में जो भी execution हो रहा है, वो कहां पे हो रहा है, मैरे computer की memory में हो रहा है, तो हमारा control जैसे इस line को read करेगा, वो क्या करेगा, इस calc class में जो भी description दिया हुआ है, उसके हिसाब से computer की ramp एक object बना देगा, और उस object का address किसमें store कर देगा, obj में, obj में store कर देगा, ओके, तो अब चलो यहां पे, suppose हम कई सारे object बना लेते हैं, तो यहां पे मैंने एक object बनाया है, और फिर हम एक और object बना लेते हैं, so calc obj1 assign with new calc, हम एक और third object बना लेते हैं, इसका नाम obj2 देते हैं, तो अब देखो होगा क्या, जब हमारा control program को execute करना start करेगा, जब हमारा control main से program को execute करना चालू करेगा, तो यहां पे पहला object बना, जब इस line को read करेगा, तो new calc तुरंट computer की memory पे जाएगा, और जो class में description दिया है, उसके हिसाब से हमारा पहला object बना देगा, तो इस object में क्या क्या होगा, हमारा एक variable होगा name, दूसरा variable होगा marks, और school name होगा क्या, इस object में, नहीं होगा, मैंने क्या बताया था, जो static variable होता है, object का part नहीं होगा, तो हमारा control क्या करेगा, school name variable को RAM पे अलग से एक जगए space allocate कर देगा, school name जिसमें जडिये store है, ओ object का part नहीं होगा, और school name जो अलग से RAM पे दूसरी जगह है, उसको मैर object से connect कर देगा, और जब object बन गया तो इसके address किसमें store कर देगा, OBJ में, तो OBJ, अभी ये पूरा concept में अगले वीडियो में समझाऊंगा, अभी तो मैं जस्ट मुझे static बताना तो इसरे बता दे रहा हूँ, फिर जब अगला line execute होगा, calc OBJ1 assign with new calc, तो एक और object बनेगा class का, इसमें भी वही होगा, name होगा, marks होगा, हाला कि हमारा method भी होगा, मैं लिखना भोल गया, ये print record जो method है, print record, तो उसको समझ लो होगा, अब हमारा second object में भी क्या होगा, हमारा control क्या करेगा, जो पहले से sjd नाम का, इस cool name नाम का variable है RAM पे, इसी को इससे भी connect कर देगा, और इस object का address किसमें store कर देगा, obj1 में, फिर हम third object मालों एक और object मनाते हैं, तो फिर वही होगा, तो अब यहाँ पे देखो कितनी अच्छी चीज़ है न, सबका school name तो सेम है न, तो school name को हमने static कर दिया, तो RAM पे अब अलग है, हर object के अंदर school name variable create नहीं हो रहा है, जिसे हमारा space बच रहा है, आया समझ में, clear हो गया, तो अभी इस पे हम लोग बहुत detail में है, अगले वीडियो में, basically हम लोग यह पूरा object का concept समझेंगे, कि object कैसे create होता है, calc, obj, q क्यों लिखते है, new क्या करता है, उसके बाद यह static का concept और पूरा में एक वीडियो इस पर बनाऊंगे, static के concept पे, अभी जिस मैंने brief में समझाया कि variables थोड़ा सा मतलब इतना में brief नहीं, वीडियो तो आदर गंटे का हो गया, but I hope समझ में आ गया हो